Hello students, welcome to my channel Dreams Make Real. बच्चों, आज मैं आपको प्रेजेंट टेंस में सेकंड सब टाइप जो मैंने आपको पिछली वर्कशीट में बताया था, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस, जिसको हम इम्परफेक्ट टेंस भी बोलते हैं, आज मैं आपको समझाऊंगी उसके रूल आज मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हम लोग सेंटेंस मेकिंग देख लेते हैं कि हम इस टाइप्स के सेंटेंस को कैसे बनाते हैं। सेंटेंस में तब सबसे पहले जब हमारा सब्जेक्ट दिया होता है तो हम सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर हम helping verb is am are लगाते हैं। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में इज एम आर लगाया जाता है सेंटेंस के अकॉर्डिंग। जैसे कि आपको पता है सिंगुलर के साथ इज़ लगता है और आई के साथ हमेशा एम लगता है और जो हमारे प्लूरल वर्ब प्लूरल नाउन होती हैं उनके साथ हम आर लगाते हैं। उसके बाद बच्चों हम वर्ब की जो मेन फॉर्म होती है उसमें I N G plus करते हैं। जैसे अगर हमारी गो है तो गोइंग बन जाता है, स्लीप है तो स्लीपिंग हो जाएगा। I N G plus करेंगे और फिर बच्चों हमारा सेंटेंस में अगर ऑब्जेक्ट दिया हुआ है तो फिर हम ऑब्जेक्ट लिखा जाता है लास्ट में। तो इस तरह से हम लोग सेंटेंस मेकिंग करते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। तो आइए बच्चों इसकी डेफिनेशन एक बार देख लेते हैं। The present continuous tense indicates that an action or condition is happening now. Present continuous tense इशारा करता है कि जो कोई काम है या कोई कंडीशन है वो अभी हो रही है, मतलब काम कंटिन्यूअसली चल रहा है, है ना। And may continue into the future, और हो सकता है कि वो फ्यूचर तक कंटिन्यू रहे। मतलब हमने कोई काम स्टार्ट किया है, अभी चल भी रहा है और फ्यूचर तक भी हो सकता है। देख लेते हैं बच्चों आगे द प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस फॉर्मूला। जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया ही है कि इज एम आर होता है और फिर वर्ब की जो फॉर्म होती है उसमें हम क्या लगाते हैं, I N G plus करते हैं। ये आपको मेन ध्यान रखना है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का अगर हमें निगेटिव फॉर्म बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे। In this type of sentences we use, देखो बच्चों तब हम इज एम आर लगाते हैं तो उसके बाद हम लोग नोट लगाते हैं, ठीक है। निगेटिव सेंटेंस में प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के इज एम आर के बाद नोट लगाया जाता है और उसके बाद फिर वर्ब की I N G form लगाई जाती है, ठीक है, और फिर ऑब्जेक्ट लगाया जाता है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि नोट हम इज एम आर के बाद लगाएंगे। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए बच्चों एग्जाम्पल देख लेते हैं हम इम्परफेक्ट में। Zahir is covering his notebook, ठीक है। मैंने तीनों ही एग्जाम्पल बता दिए आपको कि निगेटिव बनाना है तो हम कहाँ पर नोट लगाएंगे, इंटेरोगेटिव भी होता है, इंटेरोगेटिव बनाएंगे तो हम कैसे बनाएंगे देख लेते हैं। Zahir is covering his notebook, Zahir अपनी नोटबुक को कवर कर रहा है। और बच्चों एक मेन बात और है कंटिन्यूअस टेंस की कि इस तरह के सेंटेंस जो है लास्ट में ख़त्म किस चीज़ से होते हैं, रहा है, रहे हैं और रही है। आपको सेंटेंस की पहचान की, ये वाला सेंटेंस कंटिन्यूअस टेंस है, आपको रहा है, रही है और रही से पहचान होगी। जैसे कि हम नाच रहे हैं, हम खाना बना रहे हैं, है ना, लास्ट में रहा है, रही है और रहे हैं आता है। Zahir is not covering his notebook. अगर हम इसी का निगेटिव टेंस बनाना है, सेंटेंस बनाना है तो क्या हो जाएगा? देखिए मैंने इसके बाद नोट लगाया है, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, जाहिर अपनी नोटबुक कवर नहीं कर रहा है। और इंटेरोगेटिव में हम जो है हमारी हेल्पिंग वर्ब जो है स्टार्ट में आ जाती है, सब्जेक्ट से पहले हमारी हेल्पिंग वर्ब आती है। जैसे is Zahir is covering his notebook, क्या जाहिर अपनी नोटबुक कवर कर रहा है? और इंटेरोगेटिव जो हमारे सेंटेंस होते हैं होते हैं उसमें हम क्या लगाते हैं? क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन को पुट किया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे देखते हैं बच्चों, interrogative form of present continuous tense. जैसे मैंने अभी आपको ऊपर बताया है, इसको क्वेश्चन फॉर्म भी कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन फॉर्म आपका क्या होता है? ये हमारा क्वेश्चन फॉर्म होता है। We write the first part of the verb before the subject. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है कि हम इज एम आर जो हेल्पिंग वर्ब होती है उसी से हम अपना सेंटेंस स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद हमारा सब्जेक्ट लगाया जाता है। देखिए बच्चों आगे आपको और क्लियर हो जाएगा। एम आई गोइंग, क्या मैं जा रहा हूँ? लेकिन सेंटेंस वही रहेगा, रहा है, रहे हैं, रहे हैं, इस तरह से। ठीक है, आर दे गोइंग, क्या वो जा रहे हैं? देखिए दे आर गोइंग नहीं आ रहा है, आर दे गोइंग, पहले हमारा क्या आ गया है, हेल्पिंग वर्ब आ गया है और फिर हमारा सब्जेक्ट आया है। Is she travelling by bus, क्या वह ट्रेवल कर रही है बाय बस, बस के द्वारा। तीनों में हमने क्या लगाया है, क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है। सम मोर एग्जाम्पल, कुछ और एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। जैसे दे आर मीटिंग टुडे, वे आज मीटिंग कर रहे हैं, सभा कर रहे हैं। They are joining me for lunch today, आज वे मुझे क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे लंच के लिए, आज वे मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। The dogs are not barking, कुत्ता भोग नहीं रहा है। Nazuk is not reading a magazine, Nazuk अपनी मैगजीन नहीं पढ़ रही है। Is she cooking food, क्या वह खाना बना रही है? देखिए ये वाला सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, इंटेरोगेटिव हो जाएगा। और ये वाला सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, नोट से आपको पता चलेगा, ये हमारा सेंटेंस हो जाएगा निगेटिव। ठीक है बच्चों, are they not going to Delhi today, क्या वे आज दिल्ली नहीं जा रहे हैं? ये वाला भी सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा? इंटेरोगेटिव तो इस तरह से बच्चों आपको पता चल गए होंगे एफर्मेटिव निगेटिव एंड इंटेरोगेटिव तीनों तरह के सेंटेंस आपको पता चल गए होंगे। एक बार मैं इनको आपको रूल भी बता देती हूँ कि तीनों के रोल रूल क्या होते हैं। देखिए एफर्मेटिव सेंटेंस को बनाते समय हम सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर हम इज़ एम आर लिखते हैं, फिर वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में I N G plus करते हैं और फिर ऑब्जेक्ट लगाया जाता है। इसी तरह से निगेटिव में मैंने बताया था इज़ एम आर के बाद नोट लगाते हैं और फिर सेम वही पैटर्न रहता है। इंटेरोगेटिव सेंटेंस में भी डब्ल्यू एच फैमिली जो इज़ एम आर है, ये हमारा पहले आएगा और फिर सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फॉर्म में फ़र्स्ट फॉर्म में I N G आता है और देन ऑब्जेक्ट. तो इस तरह से तीनों को आप इस तरह से फॉर्म करोगे, तीनों तीनों सेंटेंस को अफर्मेटिव निगेटिव एंड इंटेरोगेटिव बच्चों, मैंने आपको समझा दिए हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस बहुत ही इजी हैं। आप एक या दो बार इस वीडियो को देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अब मैंने कुछ आपको घर से प्रैक्टिस एक्सरसाइज भी दी है ताकि आप लोग कुछ प्रैक्टिस कर सको। हम लोग आज अंग्रेजी सीख रहे हैं। क्या हो जाएगा बच्चों इसका? We are learning English today. आज मेरे मोबाइल पर मोदी जी आ रहे हैं। In our today in our mobile Modi ji is coming. हम पतंग उड़ा रहे हैं। We are flying the kites. मैं नाच नहीं रही हूँ। निगेटिव सेंटेंस है बच्चों हमारा, I am not dancing. कुछ और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, आइए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस आप इस वीडियो से बिल्कुल अच्छे से सीख कर जाएं। देखो बच्चों, मैं नदी में तैर रहा, वह नदी में तैर रहा है। क्या बनाएंगे इसका हम? He is swim हमारी फर्स्ट फॉर्म होती है, लेकिन हमें आईएनजी फॉर्म लगानी है। स्विमिंग इन द रिवर, नदी को रिवर बोला जाएगा बच्चों। He is swimming in the river. वे लोग लड़ रहे हैं। क्या लिखेंगे? वे के लिए हम लगाते हैं, प्लूरल है ये तो दे। दे के साथ मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया है आर आता है। They are fighting. आप क्वेरलिंग भी लिख सकते हो, उसका मतलब भी लड़ना ही होता है। हम लोग टीवी पर फिल्म देख रहे हैं। क्या बनाओगे बच्चों जल्दी से बताइए। We are watching film on TV. वह हंस रही है। She is laughing.
देखो बच्चों, सभी में आईएनजी फॉर्म हमने लगाई है, इसी से पहचान हो जाती है कि ये टेंस हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है। What are you looking at, और या फिर हम वाई भी लगा सकते हैं, why are you looking at, तुम क्यों हंस रहे हो। ठीक है, तुम क्यों हंस रहे हो, तुम किस पर हंस रहे हो, लिख लेंगे आप लोग। मेरी फोटो लेना बंद करो, क्या बनाओगे इसका? Stop taking my photos. Stop taking, taking का मतलब होता है लेना, आईएनजी फॉर्म लगाई है, माई फोटोज। नेक्स्ट सेंटेंस और द लास्ट सेंटेंस हम लोग देख लेते हैं बच्चों। बच्चा जमीन पर रेंग रहा है, क्या बनाओगे इसका? द चाइल्ड, एक बच्चा है इसलिए चाइल्ड लिखा है, अगर बहुत सारे बच्चे होते तो चिल्ड्रन लिखा जाता। The child is crawling, C R A W I L I N G, crawling का मतलब होता है रेंगना, on the floor, on the floor. देखो बच्चों, सभी में हमने आईएनजी फॉर्म लगाई है। आईएनजी फॉर्म सबसे पहली पहचान हमारी कॉन्टिन्यूअस टेंस की होती है। मैंने आपको अप्रोक्सी टेन और ट्वेल्व सेंटेंस समझा दिए हैं, अच्छे से करके दिखाए हैं। आप लोग दो बार इस वीडियो को देखोगे फिर आप कभी भी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस को नहीं भूलोगे। और अगर बच्चों आप लोग आगे के tense, sub types, present perfect, present perfect continuous tense भी देखना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करो, नीचे कमेंट बॉक्स में अच्छे अच्छे कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी हिट करिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक समय से पहुंच जाए। Thank you.